transmission और distribution लाइनों में कभी भी चांदी, सोना, तांबे का प्रयोग नहीं करते हैं। क्यों मेरे शेर जबाज? क्योंकि बहुत साल पहले आया था मुंह नोचवा, बाद में आया चोटी कटवा, और इतना महंगा तार लगा दोगे तो आ जाएगा तार कटवा। दोपहरे में दिने में मेरे भाई क्या करेगा, वो काट के ले जाएगा। कहने का मतलब मेरे शेर जबाज, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं ACSR के बारे में। तो पहले हम लोग जो समझेंगे भैया, एल्यूमिनियम जो conductor जो होता है इसी का प्रयोग करते हैं, लेकिन उसको जो देखो देखो ऐसे ऐसे तीन चार बार जब करोगे ना तो वो टूट जाता है। तो उसकी मजबूती प्रदान करने के लिए, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रदान करने के लिए भैया उसके बीचवा में घुस जाता है क्या, स्टील wire, और उसी में छिपा रहता है। क्या कहता है, छिपा रहता है, लेकिन उसकी मजबूती प्रदान करता है। उसके बाद भैया जब ऐसी घटना जब होती है तो उस conductor को तब हम लोग क्या कहते हैं पता है ना, मुझे पता है, आपको पता है, ACSR कहते हैं, ACSR कहते हैं। उसका पूरा नाम ही मेरे भाई आप लोग जानते हो, एल्यूमिनियम conductor स्टील रेनफोर्स्ड होता है। अब मामला ये फंसता है कि जैसे मान लीजिए किसी transmission लाइन में या distribution लाइन में मेरे भाई जो है 25 एल्यूमिनियम conductor हैं, 25, और उसके बीच में जो है 7 स्टील wire जो है लगे हुए हैं। और पेपर में मेरे भाई जो है कई बार पूछा हुआ है कि 25 एल्यूमिनियम कंडक्टरों से घिरे यदि जो है 7 जो है 7 ठो जो है स्टील wire जो है लगे हुए हों, तब उसको जो है हम लोग किस प्रकार से स्पेसिफाइड करेंगे, निर्दिष्ट करेंगे, किस प्रकार से व्यक्त करेंगे। मेरा शेर जब आज मुस्कुरा रहा है, वो जानता है कि ये तो मुझे पता है, लेकिन मेरे भाई मुझे मालूम है कि आप लोग uppcl je या टेक्निकल का कोई भी एग्जाम देने जाते हो तो ऐसे ऐसे प्रश्न जो पूछ लेते हैं। भैया यहाँ पर बता दें आपको जो है, पहले लिखेंगे एल्यूमिनियम वाला, फिर लिखेंगे स्टील वाला। पहले एल्यूमिनियम बाई स्टील, मतलब यहाँ पर भैया क्या है, 25 एल्यूमिनियम है ना, तो लिखेंगे पच्चीस, ट्वेंटी फाइव बाई सेवन। इसी के जगह पे मेरे भाई कुछ भी दिया रहे तो पहले आप किसको लिखेंगे, पहले कौन आया था, पहले आया था एल्यूमिनियम आया था, एल्यूमिनियम, उसके बाद कौन अंदर घुसा हुआ है, स्टील, तो एल्यूमिनियम बाई स्टील। तो भैया इसका जवाब क्या होगा, ट्वेंटी फाइव बाई सेवन। मेरे शेर जवाब मैं अभी जो है आप लोगों के लिए बड़े-बड़े जो video नहीं ला पा रहा हूँ, लेकिन मेरे भाई जल्द ही आपके लिए लाऊंगा। थोड़ा सा सपोर्ट कर दो मेरे भाई, जो दिख रहा है यहाँ पे ना घंटा घंटी मेरे भाई सब बजा देना, ठीक है। आप लोग समझदार हो, हम फिर लेके आते हैं एक नया video, ठीक है।